उन पर ध्यान मत दीजिए जो आपकी पीठ पीछे बात करते हैं। इसका सीधा सा अर्थ यह है कि आप उनसे दो कदम जो हैं वो आगे हैं। और एक बात, आप उनके बारे में बिल्कुल आपको सोचना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जो आपकी बुराई करते हैं, आपके पीठ पीछे बात करते हैं, ऐसा करने से क्या होगा, अगर आप उनके बारे में सोचेंगे तो कहीं ना कहीं ये आपके खुद का टाइम बेकार होगा और आप जो कर सकते हैं वो समय में, वो समय का भी यूटिलाइज जो है वो आप सही तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो हमेशा याद रखना, आपका बुराई वही लोग करते हैं जो आपसे पीछे रहते हैं। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप सभी किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है वो दे सकते हैं, इवन Railway, एसएससी या बैंक का, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में। आपको गूगल के प्ले स्टोर पर हमारा एप्लीकेशन जो है वो मिल जाएगा। और एक बात, अगर एक साल के लिए अगर वहां से पैकेज बाई करते हैं 399 वाला, तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको आने वाले एक साल तक हर एक एग्जाम का 20 से 25 सेट दिया जाएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, ताकि आप अपने आप को जज कर पाओ एग्जाम से पहले कि आप एग्जाम से पहले कितना प्रिपेयर हैं, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 17 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और एक बात, आज 17 मार्च है, इसका मतलब यह है कि आज आप सभी का एग्जाम है 10+2 एसएससी का। तो जिनका भी एग्जाम है सभी को बेस्ट ऑफ लक, एग्जाम बहुत अच्छे से देना और सेफ्टी के साथ आप सभी जाइएगा, जैसे मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था। तो देखते हैं आज का। और हाँ, आज सारे दिन जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा मैं उसका रिव्यू आपको टाइम पर टाइम देता रहूंगा। इवन वो करंट अफेयर हो, जीएस हो, जीके हो, मैथ हो, इवन रीजनिंग हो, ठीक है ना। सो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला क्वेश्चन है, सरकार ने डीजल की डोर स्टेप डिलीवरी के लिए कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन यानी मोबाइल ऐप जो है वो केंद्र सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। कहने का मतलब है अब जो डीजल है ना वो आपके घर तक पहुंचाया जाएगा, ऐसा पहल स्टार्ट किया गया है एक मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा। यानी वो मोबाइल एप्लीकेशन को अगर अपने फोन में आप इंस्टॉल करते हैं और वहां से ऑर्डर करते हैं तो डीजल जो है वो आपके घर तक पहुंचाया जाएगा। उस एप्लीकेशन का नाम क्या है, उस ऐप का, तो उस एप्लीकेशन का नाम दिया गया है हमसफर, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पुरस्कार 2020 यह खिताब जो है वो किसे दिया गया है यह आपको बताना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी अवार्ड 2020 जो है यह छठे इंडिया आइडिया कॉन्क्लेव में यह अवार्ड दिया गया है और यह अवार्ड दिया गया है सर्बानंद सोनोवाल को। और आप सभी को पता है ये कौन है, तो आप सभी बोलेंगे भैया ये असम के ना मुख्यमंत्री हैं। और असम के राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। और कैपिटल राजधानी तो आप बोलेंगे दिसपुर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, उस उपग्रह का आपको नाम बताना है जो भारत द्वारा बड़े क्षेत्रों की वास्तविक समय छवियों के साथ साथ प्राकृतिक आपदाओं की त्वरित निगरानी प्रदान करने के लिए लॉन्च किया जाएगा। उस उपग्रह का नाम क्या है? तो उस उपग्रह का नाम है जियो इमेजिंग सैटेलाइट 1, ठीक है ना, जी आई सेट वन। अच्छा, बहुत जन को इसका फुल फॉर्म पता नहीं है, तो कम से कम इसका फुल फॉर्म भी आप सभी याद रखिएगा, जियो इमेजिंग सैटेलाइट, ठीक है। और इसरो के चीफ कौन है? के सिवन। हेडक्वार्टर तो आप बोलेंगे भैया बेंगलुरु में है। अगला प्रश्न हमारे सामने, हाल ही में निधन हो चुके वीरेंद्र सिरोही किस राजनीतिक दल से संबंधित रखते थे, यह आपको बताता है। तो मैं आपको बता दूं बीजेपी के एमएलए रह चुके हैं जिनका हाल फिलहाल में निधन हुआ है। और अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा, भैया ये बीजेपी के एमएलए तो हैं, लेकिन कौन से राज्य से ये एमएलए रह चुके हैं? तो मैं आपको बता दूं यह उत्तर प्रदेश से एमएलए रह चुके हैं बीजेपी पार्टी से। तो अगर एग्जाम में आप अगर एग्जाम में आपसे यह भी पूछ देना कि वीरेंद्र सिरोही का जो निधन हुआ है वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए, तो आप क्या बोलेंगे? पॉलिटिक्स। क्वेश्चन को कैसे भी पूछ सकता है, यहां पर कट टू कट आप सभी क्लियर रखिएगा। और उत्तर प्रदेश के जो राज्यपाल है वो कौन है? तो आप सभी को पता है गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री आनंदीबेन पटेल को जो है वो गुजरात उत्तर प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया है। और सीएम तो सभी को पता ही होगी आदित्यनाथ, और कैपिटल लखनऊ। अगला प्रश्न हमारे सामने है एफआईएच, यानी यहां पर बात कर रहा है हॉकी के बारे में। यहां पर थोड़ा आप ध्यान से सुनना, निम्नलिखित में से किसने एफआईएच अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की विश्व रैंकिंग 2020 में शीर्ष स्थान को जो है वो बरकरार रखा है? ठीक है, अपना जो टॉप स्पोर्ट था उस कंट्री ने दोबारा रिटेन कर लिया है। तो वो कंट्री कौन है? वो कंट्री है आपका बेल्जियम। यहां पर दो तीन डाउट मैं आपका क्लियर करूंगा। पहले तो ये, अगर मेंस की बात करें ना, पुरुष की, तो पुरुष कैटेगरी में टॉप पर हॉकी में कौन है? तो वो है आपका बेल्जियम। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा भैया इंडिया का रैंक क्या है, तो इंडिया का जो रैंक है वो है आपका 4 नंबर पर। पहला डाउट आप क्लियर रखिएगा। दूसरा डाउट अब आपके दिमाग में आएगा भैया महिलाओं के कैटेगरी में टॉप पर कौन है ये बताओ। तो पहला मैंने क्या बताया, मेंस कैटेगरी में टॉप पर आपका बेल्जियम है और इंडिया फोर्थ पर है। अगर बात करें यहीं पर कि वोमेन्स कैटेगरी में अगर टॉप पर कौन है तो आप क्या बोलोगे? टॉप पर भैया वोमेन्स कैटेगरी में है आपका नीदरलैंड, ऑप्शन नंबर आपका ए। तो भैया महिलाओं की कैटेगरी में इंडिया का रैंक क्या है? तो इंडिया का रैंक आपका नौ नंबर है। क्लियर ना? महिलाओं में इंडिया का रैंक नौ नंबर है, पुरुष में चार नंबर रैंक है हॉकी के आ, मामले में। और टॉप पर पुरुष में कौन है? बेल्जियम, और महिलाओं में तो नीदरलैंड। आपका पहला प्रश्न इसी क्वेश्चन से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट्स कर यह बताना है कि बेल्जियम का मुद्रा क्या है, करेंसी, बेल्जियम का राजधानी कैपिटल क्या है, और बेल्जियम के प्रधानमंत्री यानी पीएम का नाम क्या है। यह आपको कमेंट करके बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने निकल कर आ रहा है कि कौन सी टीम ने रणजी ट्रॉफी 2020 का खिताब जीता है। अभी बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक है, हाल फिलहाल में यह मैच खत्म हुआ दो दिन पहले, और आप सभी को पता है बंगाल को हराकर सौराष्ट्र ने पिछले 70 साल में पहली बार रणजी ट्रॉफी जो है वो खिताब जीता है, फर्स्ट टाइम इन 70 इयर्स। कौन सी कंट्री, आ, कौन सा आ, टीम है? तो वो टीम है आपका सौराष्ट्र। तो इस बार का क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इस चीज को आप नोट्स कर लीजिएगा। 2020 का रणजी ट्रॉफी टीम जीतने वाली टीम का नाम क्या है? तो सौराष्ट्र। बंगाल को हराकर, आप नाम याद रखिएगा किस टीम को हराकर, तो बंगाल को हराकर, यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने राज्य में खिलाड़ियों और कलाकारों को लाभ पहुंचाने के लिए दो योजनाएं का जो है वो स्टार्ट किया है? दो योजनाएं, नाम क्या है? सीएमएएसटी और सीएमएटी शुरू की गई है, और यह शुरू किया गया है आपका मणिपुर के राज्य सरकार के द्वारा। अब यह है क्या, मैं थोड़ा मैं आपको समझा दे रहा हूं। जो भी खिलाड़ी वहां के नेशनल लेवल की गेम को खेले हैं ना, उस खिलाड़ी को 50 साल के बाद पेंशन जो है वो दिया जाएगा इसमें, और कलाकार को भी, ठीक है ना। इस दो स्कीम के तहत जो है, जो भी खिलाड़ी 50 साल 60 साल के पार जाता है उनको जो है वो पेंशन दिया जाएगा। और ऐसा लॉन्च करने वाला राज्य कौन सा है? तो वो है आपका मणिपुर। और मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह, कैपिटल तो सभी को पता है इंफाल। और अगर बात करें वहां के गवर्नर राज्यपाल के बारे में तो वो कौन है? नजमा हेपतुल्ला, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है वर्ल्ड कंज्यूमर डे।
विश्व उपभोक्ता दिवस जो है वो प्रतिवर्ष हम लोग कब मनाते हैं? तो वो मनाया जाता है आपका 15 मार्च को, ऑप्शन नंबर आपका बी। अब एक बात और आता है, आप सभी को यह चीज तो क्लियर हो गया, वर्ल्ड कंज्यूमर डे जो है वो 15 मार्च को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन साथ साथ आपको क्या याद रखना है, वरना आप बोलोगे बाद में जित्तू भैया आपने तो अलग से पढ़ाया नहीं। तो आपको डेट के साथ साथ मैं हमेशा बोलता हूं, कोई भी डेट अगर आप पढ़ते हो ना तो साथ साथ में आपको उसका थीम भी याद रखना है। थीम मतलब विषय। तो वर्ल्ड कंज्यूमर डे जो सेलिब्रेट किया जाता है वो करते हैं हम सभी 15 मार्च को। विषय क्या है? तो विषय है इस बार का द सस्टेनेबल कंज्यूमर। ये आप गांठ बांध लेना कि आपको एग्जाम में विषय मतलब पूछेगा ही पूछेगा। तो विषय क्या है इस बार का वर्ल्ड कंज्यूमर डे का 2020 का? तो 2020 का जो विषय रखा गया है इस बार का, वो रखा गया है द सस्टेनेबल कंज्यूमर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, केंद्र, केंद्र सरकार यानी सेंट्रल जो है वो जल्द ही किस केंद्र शासित प्रदेश की स्थिति ब-, जो है वो बहाल करने वाला है। आप सभी को पता है जम्मू कश्मीर में बहुत दिन से जो यातायात है बहुत कुछ रुका हुआ है, उसको जल्दी जो है वो बेहाल, बहाल किया जाएगा, ऐसा गृह मंत्री ने अभी हाल फिलहाल में कमिटमेंट दिया है। कहां पर? जम्मू एंड कश्मीर में। अच्छा, जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर, बताओ। आप सभी को मैंने बहुत बार बताया है, तो आप क्या बोलोगे? गिरीश चंद्र मुर्मू जो है वो भैया जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर है, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, अगला क्वेश्चन भी जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? जीसी मुर्मू, यानी पूरा नाम इनका फुल नेम गिरीश चंद्र मुर्मू के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है और नाम क्या है? बशीर खान। याद रखना, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, उपराज्यपाल है गिरीश चंद्र मुर्मू, उनके एडवाइजर किसे अपॉइंटेड किया गया है? तो उनका नाम है आपका बशीर खान, राइट। अगला प्रश्न हमारे सामने, जल शक्ति मंत्री के अनुसार, अच्छा जल मंत्रालय, यहां पर जल शक्ति की बात कर रहा है ना। अब एक बात बताओ, जल शक्ति ये मंत्रालय किसके पास है? तो आपको मैंने कितनी बार बताया है, ये मंत्रालय जो है वो आपका गजेंद्र सिंह शेखावत के पास है। तो जल शक्ति मंत्री यानी गजेंद्र सिंह शेखावत के अनुसार भारत में भूजल किस रासायनिक तत्व से दूषित है, और वो क्या है आपका यूरेनियम। अब थोड़ा सा मैं बताऊंगा यूरेनियम का एटॉमिक नंबर क्या है, ये सब तो कम से कम पढ़ लीजिएगा। मैं बहुत बार बोला हूं, 1 से 30 तक तो आप सभी रट्टा मार लो। जब हम लोग बचपन में पढ़ाई करते थे ना तो दिमाग में बैठ गया था हाइड्रो, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बाइलम, ऐसे आपको भी याद करना है कम से कम 30 तक, क्योंकि एग्जाम में अक्सर क्या होता है आपसे एटॉमिक नंबर से क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। हालांकि किशन सर ने आपको पूरा Periodic टेबल में ए टू जेड डाटा बता दिया है, कौन सा तत्व किस ग्रुप में है यह भी आपको पता होना चाहिए, मेटल कौन सा है, नॉन मेटल कौन सा है। तो थोड़ा फिजिक्स के जो बेसिक चैप्टर है ना उस पर थोड़ा कमांड लेकर आओ, ताकि आप करंट अफेयर के साथ साथ जीएस में भी अच्छे स्कोर कर पाए। आपको प्लेलिस्ट में हर एक क्लास मिल जाएगा। तो यूरेनियम का एटॉमिक नंबर क्या है, तो वो है आपका बानवे, यानी कि 92, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 17 मार्च का। और हां, 3-4 दिन से ये सुबह करंट अफेयर वाला क्लास जो है उसका टाइम थोड़ा सा बिगड़ा हुआ था, लेकिन उम्मीद करते हैं कि अब से सुबह 4:30 बजे ये क्लास आपको रेगुलर मिलेगा। और एक बात, जिनका भी आज एग्जाम है पूरे सेफ्टी के साथ जाइएगा, जैसे मैंने आपको कल भी रात को बताया था। So best of luck everyone, exam बिल्कुल अच्छे से देना। सारे दिन आज आपको रिव्यू दूंगा, एग्जाम में क्या क्वेश्चन आया क्या नहीं आया। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। और हमेशा की तरह अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए, और हाँ, इसका PDF ना आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और एक बात, दिसंबर का PDF जो है वो अप टू डेट नहीं है। दो तीन कमेंट्स में मैं पढ़ रहा था, भैया दिसंबर वाला रात को 11:30 बजे वाले क्लास का PDF आपने अप टू डेट नहीं किया है, तो वो आज दिन में 12 बजे के बाद भी जो है वो अप टू डेट कर दिया जाएगा। इसको लेकर आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, ठीक है ना। चलिए।